झट से बहुत कुछ सीखना है, टीआरएस क्लिप्स हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए। दो सवाल है। एक्चुअली मैं पहले से पहला सवाल पूछूँगा। आपने ऑयल की बात करी कि ऑयल का यूजेज शायद 2035 तक खत्म हो जाएगा, तो फिर गल्फ का क्या होगा हबीबी, क्या होने वाला है?
गल्फ सिग्निफिकेंटली ट्रांसफॉर्म कर रहा है। I think I have a lot of hopes from Saudi Arabia, I have a lot of hopes from Middle East. हमारे जो यूएई हैं, आप देखिए वो टूरिज्म हब, अब वैसे भी आप देखिए दुबई की dependence on oil is hardly 5% to 4%, वो कहते हैं 1% है बट 4 टू 5% डिपेंडेंस है ऑयल की। उन्होंने अपने आप को इतना सिग्निफिकेंटली, वो नेक्स्ट सिंगापुर बन रहा है। तो मुझे, मुझे लगता है कि they will do extremely well, they, they will develop a parallel economy, tourism and new cities, क्योंकि वहाँ पे इतना लैंड है। जैसे नियोम बन रहा है, नियोम एक प्रोजेक्ट है जो सऊदी अरेबिया में बन रहा है, 170 किलोमीटर की लाइन बन रही है जहाँ पे 500 मीटर की हाइट और 170 किलोमीटर की लाइन, और वहाँ पे 1 से 10 मिलियन लोग रहेंगे इवेंचुअली।
हाइट मतलब
500 मीटर की हाइट, माउंटेन नहीं, स्काई स्क्रेपर 170 किलोमीटर की लाइन पे 100 और 500 मीटर की हाइट का स्ट्रक्चर बन रहा है।
लाइक माउंटेन
आप नियोम स्टडी कीजिएगा, इट्स अ फिनोमिनल। अगर वो बना पाते हैं, it will be the most beautiful architectural marvel in the history of mankind.
बत, बताइए क्या है
So line एक रेड सी सऊदी अरेबिया के अंदर एक प्रोजेक्ट बन रहा है which will be, which is a green field project जिसकी construction चालू हो गई है। रेड सी से लेके 170 किलोमीटर की लाइन बन रही है which is 500 metres tall.
लाइन मतलब क्या सर?
लाइन एक, अ, आप फोटो देखेंगे, इट इज अ स्ट्रेट लाइन जिसपे लोग रहेंगे, दोनों तरफ वहाँ पे, अ, घर होंगे और डिफरेंट लेवल्स पे वहाँ पे आपके रेजिडेंशियल कैचमेंट्स हैं, वहाँ पे कमर्शियल वर्क है, लोग वहीं काम करेंगे और कोई, कोई रोडवेज नहीं है, सिर्फ एक हाइपर लूप है बीच में और लोग उसी के ऊपर नीचे रहेंगे।
एक ब्लॉक है बेसिकली, एक, एक
एक ब्लॉक 170 kilometres by 500 metres height.
मतलब एक बिल्डिंग के अंदर शहर बना रहे हैं।
यस, दोनों तरफ मिरर्स हैं, दोनों तरफ शीशा है।
<laughs> हाँ जी, क्यों
They want to build a greenfield project in the middle of nowhere and create a carbon neutral city which is not dependent on oil, which is which which produces its own energy, which has, uh, 20 मिनट में जो आप एक जगह से दूसरी जगह पहुँच सकते हैं एक हाइपर लूप से, और जहाँ पे है ना, क्योंकि फ्यूचर ऑफ अर्बन डेवलपमेंट वो एक कॉन्सेप्ट दिखाना चाह रहे हैं, एंड अगर उन्होंने बना दिया उस जगह से इतना रेवेन्यू आएगा जो तेल से कभी नहीं आ सकता।
क्यों रेंट?
रेंट लोग खरीदेंगे ना जगह। आप दु-, दुबई में आज आप देखिए फ्री होल्ड तब्दील कर दिया, लोग खरीद रहे हैं। आज दुबई की रियल एस्टेट पिछले 5 साल के अंदर कितनी बढ़ गई है।
हम्म,
इवेंचुअली जहाँ ह्यूमंस आएँगे वहाँ पे खर्चा होगा, जहाँ खर्चा होगा वहाँ पे गवर्नमेंट को टैक्स आएगा। दुबई 5% का वैट चार्ज करता है।
ये 5% से उनकी पूरी सरकार चल जाती है। अब, अब वो 9% का इनकम टैक्स लेके आएंगे। तो जहां पे भी लोग आ गए, आप ये सोचिए, पिछले साल आपको पता है इंडिया में कितने टूरिस्ट आए थे? 39 लैक्स। दुबई में अकेले 42 लैक्स आए थे पिछले साल, सिर्फ दुबई शहर में, यूएई की बात नहीं कर रहा। ये पूरे हिंदुस्तान, हुकूमत हिंदुस्तान में सिर्फ 39 लाख टूरिस्ट और 40 लाख 42 लाख सिर्फ दुबई में। That's the power of building a model city.
मुझे ऑनेस्टली पता भी नहीं मैं अब आपसे क्या पूछूं sir, after covering so many topics, what's the one that excites you the most other than these?
Uh, for me, uh, climate change is something I'm very passionate about. Uh, we are creating a havoc. Earth is the only planet. While we talk about Mars, धरती अकेला, uh, प्लैनेट है अभी तक ब्रह्मांड में जहाँ पे हमारे पास लाइफ है।
जी,
हम उसी लाइफ को ख़राब कर रहे हैं। सो इनफैक्ट मैं अगले हफ्ते, अगले अभी 4 दिन के अंदर ग्रीनलैंड जा रहा हूँ। हम एक ऐसे आइसबर्ग पे जा रहे हैं जो 2.5 लाख साल पहले बना था और अब वो टूट टूट के पानी में गिर रहा है। अ, क्लाइमेट चेंज के लिए बहुत कुछ हो रहा है। और आपको पता है, अ, ऑयल क्यों इंपॉर्टेंट है? ये बहुत कम लोगों को पता है। ऑयल इसलिए इंपॉर्टेंट है because oil can be transported. Oil बनता सऊदी अरेबिया में है और कंज्यूम यहाँ पे हो सकता है। Oil can be transported. Problem with other sources of energy is वो ट्रांसपोर्ट नहीं किया जा सकता।
आप रिन्यूएबल एनर्जी की बात कर रहे हो,
जी, अगर आप बात करें विंड एनर्जी है, विंड एनर्जी आपने किसी विंडी एरिया में निकाली, वो दिल्ली आते आते वो एनर्जी आधे से भी कम हो जाती है। इस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए green ammonia is the new era of clean energy. Clean energy हम सबको चाहिए। आपकी गाड़ियां एनर्जी से चलती हैं, जितनी लाइट्स आप देख रहे हैं सब एनर्जी से चलते हैं,
ग्रीन एनर्जी यानी कि जिससे पोल्यूशन कम नहीं होता।
पोल्यूशन नहीं होता। यस, जो, अ, कार्बन यूनिट्स एमिट नहीं करते एटमॉस्फेयर के अंदर।
ओके,
तो ग्रीन, अम, ग्रीन अमोनिया से मुझे बहुत उम्मीद है।
क्या है वो?
ग्रीन अमोनिया एक ऐसा पदार्थ है जो क्लीन तरीके से बनता है और जो ऑयल की तरह ट्रांसपोर्ट हो सकता है। तो आप ये देखिएगा, ऑयल के ऊपर हमारी डिपेंडेंस इसलिए है क्योंकि ऑयल ट्रांसपोर्ट हो सकता है। ये बहुत बड़ी बात है, लोगों को पता नहीं है ये। Oil can be transported, that is why it is important.
मतलब जब आप मान लो विंड एनर्जी से एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हो, यहाँ से वहाँ आपको वायर के थ्रू ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा और उस वायर में एनर्जी लॉस हो जाता है।
बिल्कुल। और अगर आप विंड में बात करें, मुझे एनर्जी का बहुत पैशन है। विंड टर्बाइंस का साइज बड़ा ब-, और बड़ा और बड़ा होता जा रहा है। आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा विंड टर्बाइन कितना बड़ा है? It is of the height of Eiffel Towers, and this is the height of the wind turbine and not of its blade. Blade अलग है उससे, आईफिल टावर। एंड वो कहाँ लगा हुआ है? वो एक ऐसे समुद्र में लगा हुआ है जहां पे बहुत तेज तीव्रता से आती है, अ, विंड्स।
कहाँ?
ये एक कोस्ट पे है, मुझे एग्जैक्ट कोस्ट का भी नाम याद नहीं आ रहा, वो बड़ा डिफिकल्ट नाम है, बट मैं आपको ज़रूर भेजूंगा। इट्स अ फिनोमिनल प्लेस जहाँ पे उन्होंने पाँच हज़ार विंड टर्बाइंस लगाए हुए हैं of the size of Eiffel Tower. ऐसे ही करके, ऐसे ही करके सोलर में, अब सोलर की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सोलर बहुत कम होता जा रहा है। सोलर तब वर्कआउट करेगा जब हम सबकी छतों पे सोलर लगेगा। सो आई आई थिंक कुछ ना हमें कॉन्शियस कॉल्स लेने पड़ेंगे एज ह्यूमंस। ये हमें को ना स्कूल्स में नहीं सिखाते, हमें सिखाना चाहिए कि आप कैसे, we should first become good citizens of the of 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 this planet, not of India but of this planet. हम जब कार्बन निकाल रहे हैं सिर्फ इंडिया के लिए नहीं निकाल रहे हैं, हम पूरी दुनिया के लिए निकालते हैं। हम चाइना के बाद हम, हम हमारे देश के अंदर टॉप टेन सिटीज जो पोल्यूटेड हैं, नौ हमारे देश से आती हैं।
हम्म।
वी शुड बी एब्सोल्युटली, और उसके लिए हम कुछ नहीं कर रहे।
ये क्यों हुआ है कि नौ हमारे देश से निकल के आई?
सबसे बड़ा कॉज एटलीस्ट जो नॉर्थ इंडिया दिल्ली का है वो है स्टेबल बर्निंग। जो हम लोग धान होती है, जो हमारा वेस्ट प्रोड्यूस होता है, हम उसको जला देते हैं।
मतलब जो
उसके लिए इस, इसके लिए पनिशमेंट होनी चाहिए। In my opinion we should have the most strict punishment for this. इस पे कोई छोटा सा फाइन है तो इसलिए लोग फाइन दे के या किसी को दे दुआ के ख़त्म कर देते हैं। नाइन्टी परसेंट पोल्यूशन दिल्ली का उसकी वजह से है, और तभी ये आता है जब आपके फसल कटने वाले दिनों में होता है। ट्रांसपोर्टेशन पोल्यूशन है ना, उतना ज़्यादा नहीं है दिल्ली में, हमें लगता है उसकी वजह से है, बट उसकी वजह से इतना ज़्यादा नहीं है।
पर आई थिंक बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि अ, क्या क्या कहा आपने उस what's the term?
The stubble burning, या
Stubble burning. तो स्टेबल बर्निंग के बारे में लोग जानते हैं, पर ये प्रैक्टिस बहुत टाइम से चल रही है, तो कोई रुकाता क्यों नहीं?
ये ना दो, दो चीज़ों की वजह से रुकेगा। सबसे पहला एक तो आता है इंट्रिंसिक। जैसे हम लोग, जैसे मैं स्टारबक्स जाता हूँ तो वो मुझसे पूछते हैं वो in what cup would you like to have. I always tell them I would like to have in the cup which is good for my environment. तो हमें है ना पहले तो एजुकेशन लेयर चेंज करनी पड़ेगी। मुझे लगता है हर क्लास में तीन या चार और घंटे हमारे को देने चाहिए हम कैसे अच्छे नागरिक बने। हम सिविक्स को है ना छोटी सी किताब पढ़ते हैं, सिविक्स इतनी मोटी किताब होनी चाहिए। How do you fall in line, how do you, हमारे देश के अंदर लाइन कोई नहीं बनाता।
हम्म।
ये मैं आपको जस्ट छोटे से अपने हैबिट्स के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे जब आप प्लेन में जाएंगे, दिल्ली स्पेशली, आप जैसे ही प्लेन में जाएंगे ना, तीन या चार लाइनें बनी होती हैं। वो कोई वहां से आ रहा है, कोई यहाँ से आ रहा है। एक basic discipline of line formation is a very simple discipline जो सिविक्स से आता है। सेकेंडली, हमें है ना लोगों को बता, बच्चों को बताना चाहिए कि कैसे हमारे कौन से डिसीजंस सबसे ज़्यादा ख़राब हैं। आपको पता है हम आज भी, मैं अपने आ, सारे एसीज का टेम्परेचर ट्वेंटी फोर पे रखता हूँ, because do you know 18 पे मेरे को ठंड लगती है बट मैं बंद नहीं करता। हमारे सारी इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स का टेम्परेचर 18 पे चल रहा होता है और हम 24 पे कंफर्टेबल रहते हैं, but we have this habit कि नहीं हमें है ना ठंड, लोग क्या करते हैं एसी 18 पे चलाते हैं और इतनी मोटी पल, वो चादर लेके सोते हैं। So that and they don't realise ACs की वजह से कितना पोल्यूशन होता है।
हम्म।
सो आई थिंक बेसिकली हमें है ना ये सेंसिटाइजेशन करनी पड़ेगी क्लाइमेट चेंज के लिए, and you have the power to actually sensitize and go to Ladakh, talk to Sonam, talk to people and tell people कि ये गलत है, ये मत कीजिए आप।
हम्म ओके। दोस्तों टीआरएस क्लिप्स हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। टीआरएस हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।